हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज, आप देख रहे हैं movies talk चैनल, जिस पर आज मैं बात करने वाला हूं थिएटर रिलीज हुई फिल्म Blink Twice को, जिसे देखने के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड था। सिर्फ और सिर्फ वो कहते हैं ना कि इनकी टीम की तरफ से निकाली गई एक स्टेटमेंट के चलते, जिस स्टेटमेंट में डिस्टर्बिंग, ऑफेंस, इन सारी बातों को काफी ज्यादा तवज्जो दिया गया था। इसी बात को बताते हुए कि ये फिल्म हो सकता है कि कई लोगों के सेंटिमेंट्स को हर्ट करे। यानी क्लियरली देखा जाए तो मैंने इस फिल्म का ट्रेलर बिल्कुल भी नहीं देखा था सिवाय इस फिल्म के पोस्टर्स के अलावा, जिसके बाद भी फिल्म की कास्टिंग जो पोस्टर में नजर आ रही थी चैनिंग टैटम के हिसाब से अच्छी थी और फिल्म का जो जॉनर था वो बस मुझे इसी बात का इशारा दे रहा था कि ये एक Thriller मूवी होगी। लेकिन पूरी फिल्म देखने के बाद मैं अगर इसके जॉनर को डिस्क्राइब करूँ तो इस फिल्म का जॉनर है Thriller के साथ साथ डार्क कॉमेडी और साइकोलॉजिकल Thriller. यानी ऐसी फिल्में डेफिनेटली आपके दिमाग को तो टेस्ट करती ही है, लेकिन उसी के साथ साथ अगर उनका पूरा विजन ऑडियंस को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लिक कर गया तो फिर फिल्म उनके लिए अच्छी बन जाती है। जिसमें इस फिल्म के वो कहते हैं ना कि रिव्यूज भी ठीक ठाक से ही निकल कर आए हैं, जो कि फिलहाल तो थिएटर में सिर्फ इसकी ऑफिशियल इंग्लिश लैंग्वेज के साथ ही रिलीज की गई है, लेकिन फिल्म एडल्ट है जिसे हाँ आप बच्चों के साथ देख नहीं सकते। इसके अलावा एक घंटे चालीस मिनट के आसपास के रन टाइम की फिल्म है, जिस पर अब आपका वक्त थिएटर जाकर के इस फिल्म को देना बनता भी है या नहीं, चलिए उन सारी की सारी डिटेल्स पर बात करते हैं। जिन सब पर आने से पहले अगर बात करूं इस फिल्म की कहानी की, तो कहानी tech billionaire Slater King की है, जिसके फंड रेज इवेंट में उसकी मुलाकात cocktail waitress Frida और उसकी दोस्त से होती है, जो किंग के अटेंशन को किसी भी तरीके से खुद की तरफ ग्रैब करना चाहती थी। और अगर वो चीज होती है तो उसके बाद किंग सीधे सीधे उन्हें एक ऐसी वेकेशन पे ले जाने का ऑफर दे देता है जिसके लिए तो कोई भी मना नहीं करेगा। यानी कि एक private island, शानदार पार्टी, दिन रात मौज ही मौज, बिल्कुल वही वाली सिचुएशन जहां पर उनके अलावा और भी लोग हैं। और इन सब के बीच आप फिल्म के पूरे इन्वायरमेंट में कुछ ना कुछ चीजें अगर नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, लेकिन वो गड़बड़ कौन कर रहा है और किस लिए, उन सब का जवाब आपको ये फिल्म अंत में देती है, या फिर कहूँ अंत के दस पंद्रह मिनट में। लेकिन वो कहते हैं ना कि इतना ज्यादा बिल्डअप देने के लिए अच्छी खासी शुरुआत भी चाहिए, जो कि अब इस फिल्म की है या नहीं उस पर मैं इंट्रो के बाद बात करूंगा, जिससे पहले बनेगी मेरी छोटी मोटी सी डिमांड जो की है इस चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करने की तो कर लो। सो फ्रेंड्स, तो सबसे पहली चीज ये बता दूं कि ये फिल्म क्लोई जाओ यानी कि कैट वुमेन, हाँ वही जो एक्ट्रेस है, उनकी डायरेक्ट की गई है, जिन्होंने इस फिल्म की कहानी दूसरे राइटर के साथ भी बैठ करके लिखी है। लेकिन अगर देखा जाए तो डायरेक्टर डेब्यू उनका सबसे पहला है, जिसमें वो अपने बॉयफ्रेंड या फिर कहूँ होने वाले हस्बैंड चैनिंग टैटम के साथ मिलकर के कुछ अलग क्रिएट करने की कोशिश कर रही है। और उन सब में जैसे कि मैंने कहा पहले अगर डायरेक्टर की ही बात हो रही है तो उनकी तारीफ पहले काम के हिसाब से करूँ तो भाई शानदार जबरदस्त जिंदाबाद भी लगा देता हूँ, क्योंकि इस तरीके के टेक में डेफिनेटली उनकी मेहनत नजर आती है कि उन्होंने इस काम को लेकर के कितनी सीरियसनेस के साथ अच्छे से अच्छा डायरेक्शन किया है। जिन सब में सबसे पहले तो ये फिल्म काफी ज्यादा खूबसूरत सी लगती है, वो भी अच्छे से कलर ग्रेडिंग के साथ, और ऊपर से डार्क कॉमेडी का अगर शेड डाल दिया जाए तो फिर ऐसी फिल्मों का वो कहते हैं ना कि देखने का समा ही बन जाता है, क्योंकि उन सब में ये फिल्म अगर किसी और चीजों को भी चांस देती है तो वो है एक्टर्स, एक्टर्स और हाँ इस फिल्म के एक्टर्स जो आपको इस फिल्म में कई सारे नोन फेस दिखा करके किया जाएगा। जिन सब में अगर मैं किसी को सबसे ज्यादा टॉप पर रखूंगा तो वो है फिल्म की लीड Frida का कैरेक्टर, जिनके कैरेक्टर को देख करके ये बात बहुत ही अच्छी तरीके से पता चल जाती है कि ये रोल सिर्फ और सिर्फ वही कर सकती थी। जो चीजें मैं आपको बयां कर कर तो नहीं, क्या जो चीज़ें तो मैं आपको बयां कर कर बता नहीं सकता, लेकिन फिर भी उनकी परफॉर्मेंस फ़िल्म खत्म हो जाने के बाद भी आपको याद रहेगी, ऐसा मेरा दावा है। जिनके अलावा बाकी दूसरे भी एक्टर्स, अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा है तो आपको फ़िल्म में देख करके काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा कि ये लोग भी इस फ़िल्म में है, जो सभी अपनी परफॉर्मेंस में हंड्रेड परसेंट देते हुए डेफिनेटली आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेंगे, क्योंकि ये फ़िल्म अब मुझे नहीं पता कितनी रियलिटी दिखाती है, लेकिन फिर भी private island की जो सिचुएशन है जेफरी एप्स्टीन की आपको डेफिनेटली याद दिलाएगी, अगर आपने उनके केस को स्टडी किया है तो। इसके अलावा मी टू जैसे पार्ट, खैर उस पर ज़्यादा ना जाते हुए मैं आपके लिए कुछ भी स्पॉइल नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी कहूँगा कि डायरेक्टर का टेक जेफरी एप्स्टीन के private island वाला बहुत ज़्यादा अच्छा था। और अगर इस तरीके के मिलियनर बिलियनर्स इस चीज़ को अगर करते होगे तो ये फ़िल्म आपको बताती है कि उन सब पर शेर सवा शेर जैसी वाली सिचुएशन भी निकल कर आती है, जिसका अंत मुझे उस लेवल का सेटिस्फेक्शन नहीं दे पाया। I know writer और डायरेक्टर ने यहाँ पर इस मीटिंग मोमेंट में वो कहते हैं ना कि राइज एंड शाइन वाली सिचुएशन निकाली थी, जिस तरीके की एंडिंग में इस फ़िल्म में तो बिल्कुल भी नहीं चाहता था, क्योंकि अंत भला और सब भला वाली सिचुएशन अगर इस फ़िल्म के साथ में नहीं होती तो आप समझ जाओ कि इस फ़िल्म का बार Rating के मामले में और भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकल कर आता। I know इसके अलावा बाकी दूसरे रिव्यूअर्स इस फ़िल्म को अगर बैश कर रहे हैं, खास करके मर्द, तो उनका दुख दर्द भाई छोड़ ही दो। जिसमें मैं तो यही चाहूँगा कि अगर क्रिएटर्स खुद की क्रिएटिविटी से कुछ अच्छा और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वे में दिखा रहे हैं तो उसे सपोर्ट करना चाहिए। जिसमें ये फ़िल्म मुझे लगता है कि एक परफेक्ट एग्ज़ाम्पल है, जिस पर डायरेक्शन से लेकर के अच्छे से अच्छे एक्टर्स की काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस के बारे में तो मैं बात कर ही चुका हूँ। तो वहीं अगर दूसरी चीज़ों की बात की जाए तो भाई साहब बीजीएम और फ़िल्म के एडिटर ने जो इस फ़िल्म की एडिटिंग के साथ में खेला है, उस हिसाब से तो ये पूरी फ़िल्म खुद के इन्वायरमेंट को फ़र्स्ट हाफ़ में बहुत ही अच्छी तरीके से बिल्ड करवाती है और उसके बाद सिचुएशन बीच बीच में डाल करके अगर कुछ चीज़ें याद आ रही है तो उनको अगर एडिटर अच्छी तरीके से प्लेसमेंट दे दे तो वो चीज़ें वर्क करती है। और हाँ, इस फ़िल्म में भी वो चीज़ अगर आप देखोगे तो समझ आ जाएगा कि कितनी अच्छी तरीके से डाली गई है। और फिर से कहूँगा कि बीजीएम की जो वैल्यू है वो डेफिनेटली आपको थिएटर में ही एक्सपीरियंस कर पता चलेगी कि कितनी ज़्यादा अच्छी है। और डिस्टर्बिंग मोमेंट्स की बात की जाए तो एंड के पाँच मिनट पहले जो चीज़ें रिवील की जाती है वो डेफिनेटली केओस ही क्रिएट करती है, जिन सब पर सबसे पहली चीज़ तो यही निकल कर आती है कि जो कुछ भी फ़िल्म के लीड्स असल मायने में सोच रहे हैं कि वो सच है या फिर झूठ। क्योंकि एक बार अगर उस मिस्ट्री से पर्दा उठ गया, जो कि मेकर्स की तरफ़ से फ़िल्म के सेकंड हाफ़ में ही शुरू कर दिया गया था, क्योंकि थर्ड एक्ट पर सारी सिचुएशन का कंक्लूजन भी देना होता है। जिस तरीके के टॉपिक को मुझे लगता है कि फ़िल्म में ही अच्छी तरीके से एक्सप्लोर किया जाता है, क्योंकि सीरीज़ के नाम पर अगर साइकोलॉजिकल Thriller को बहुत ज़्यादा लंबा बना दिया जाए तो फिर प्रॉब्लम निकल कर आती है। और एक सीरीज़ फ़िलहाल तो कोरिया की फ्रॉग, हाँ शायद यही नाम है, वो भी मैंने देखी है, उस पर जल्दी बात कर आपको अपडेट दे दूँगा। लेकिन खैर मुद्दे से बिल्कुल भी ना भटकते हुए इस फ़िल्म की बात करें तो जैसे कि मैंने कहा, ये फ़िल्म मेरे लिए एक अच्छा खासा सा एक्सपीरियंस थी, खास करके थिएटर में, जिस बारे में मैंने आपको इस वीडियो में पूरी इन्फॉर्मेशन दी है। क्योंकि जैसे कि मैंने कहा, इस फ़िल्म से रिलेटेड और जितना ज़्यादा बोलूँगा चीज़ें उतनी ही आपके लिए स्पॉइल हो जाएगी, जो मज़ा मैं आपके लिए बिल्कुल भी खराब नहीं करूँगा। इसलिए सीधे रेटिंग्स की कैटेगरी पर बढ़ा जाए तो सबसे पहले आ जाए फ़िल्म के एक्शन पर। तो हाँ, फ़िल्म में ब्रूटैलिटी वो भी ऐसी फ़िल्म में अचानक से ही निकल कर आती है, जिन्हें ध्यान में रखकर मैं इस फ़िल्म को एक्शन की इस कैटेगरी में जो कि रियल दिखाया गया है पाँच में से ढाई स्टार की कैटेगरी में रखूँगा। और फिर बात की जाए फ़िल्म की कॉमेडी की, तो डार्क कॉमेडी अच्छे एक्टर्स के लेने की वजह से मेरे लिए वर्क कर रही थी, जिसे मैं कॉमेडी की कैटेगरी में पाँच में से ढाई स्टार की Rating दूँगा। और फिर बात की जाए फ़िल्म के ड्रामा की, तो एक सिंपल सी कहानी को अच्छी तरीके से डायरेक्ट कर कर अच्छे एडिटर को देख करके अच्छा बीजीएम डाला जाए तो कैसी बनेगी। अगेन कहूँगा Blink Twice उसका एक परफेक्ट एग्जाम्पल है, जिस हिसाब से मैं इस फ़िल्म को ड्रामा की इस कैटेगरी में सारी ही चीज़ों को आंकने के बाद पाँच में से तीन स्टार की रेटिंग तो दे ही सकता हूँ। जिसके बाद बात करें फिल्म के सस्पेंस की तो कई सारी चीजें मेरे लिए प्रेडिक्टेबल थी, लेकिन फिर भी अंत वाले केओस को मैंने बिल्कुल भी प्रेडिक्ट नहीं किया था, जो इस फिल्म में बिल्कुल फ्लॉलेस के साथ निकल कर आते हैं, जिसे ध्यान में रखकर सस्पेंस की इस कैटेगरी में मैं इस फिल्म को पाँच में से ढाई स्टार की रेटिंग दूंगा। जिनसे हटकर फिल्म के हॉरर थ्रिल की बात की जाए तो फिल्म में हॉरर गौर के हिसाब से ही है, लेकिन थ्रिल का एलिमेंट जैसे कि मैंने कहा फिल्म में अच्छा है, जो कि सेकेंड एक्ट से बहुत ही अच्छी तरीके से प्लेस करते हुए आगे कहते हैं ना कि आपके ग्राफ को अच्छी तरीके से बढ़ाता है, जिसे ध्यान में रखकर मैं इस फिल्म को इन दोनों ही कैटेगरी में पांच में से तीन स्टार की रेटिंग दूंगा। और फिर बात करें मास ऑडियंस की तो मास ऑडियंस इस फिल्म को अगर हिंदी में रिलीज होती तो और भी काफी ज्यादा एंजॉय करते, लेकिन फिर भी अब ये फिल्म अगर वो ऑडियंस देखना चाहती है तो उनके हिसाब से बी प्लस की कैटेगरी की है। जी हाँ, बी प्लस की कैटेगरी खास करके ऐसे जॉनर की फिल्म जो भले से ही आपको कई सारे क्वेश्चंस के साथ कंफ्यूज की ना करे, लेकिन फिर भी ये फिल्म उन लोगों की नजर में क्लोजर तो देती ही है। जिसके बाद बात की जाए क्रिटिक्स की तो क्रिटिक्स का भी प्यार इस फिल्म को अच्छा ही मिला है, यानी उनकी नजर में भी ये फिल्म बी प्लस की कैटेगरी की बनती है, जिनसे पूरी तरीके से अपनी सहमति बनाते हुए मैं भी डेफिनेटली इस फिल्म को बी प्लस की कैटेगरी में ही रखूंगा, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा इस फिल्म का एक्सपीरियंस मेरे लिए तो अच्छा था, जिसका पर्सनल ओपिनियन मैंने आपको इस वीडियो में दिया है। यानी कि अब बारी बनती है आपकी, जो कि आप मुझे कमेंट में लिख कर बताइएगा। बाकी मैं हूं Aziz, movies talk channel, like share और सब्सक्राइब भूलना मत। मिलूंगा जल्दी दूसरी किसी वीडियो में, टिल then bye.
You're still here. It's over. Go home.